हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। आज की तारीख पाँच दिसंबर है और दोस्तों आज समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की परीक्षा होनी है। 2017 के बाद ये विज्ञप्ति जारी हुई है और यही वजह है कि बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं। पदों की संख्या देखा जाए तो बहुत कम है, कुल तीन सौ सैंतीस पद हैं और इन तीन सौ सैंतीस पदों में से 109 पद विशेष चयन के लिए है। भर्ती परीक्षा के लिए कुल पाँच लाख उनसठ हज़ार एक सौ पैंसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किए, यानी कि एक पद पर सोलह सौ उनसठ दावेदार। पदों के मुकाबले अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी अधिक और इसी वजह से स्पर्धा कठिन रहेगी। तो काफ़ी लंबे समय के बाद ये विज्ञप्ति आती है और उसमें भी जो एआरओ की पोस्ट होती है उसमें ओ लेवल की डिमांड होती है। तो बहुत सारे अभ्यर्थी जो ओ लेवल के अर्हताधारी नहीं होते हैं वो चुन के भी बाहर हो जाते हैं। हालाँकि मैं आपको बता दूँ कि अगर आपका ओ लेवल रनिंग है तब भी आप एआरओ बन सकते हैं। होता ये है कि अगर आपका ओ लेवल रनिंग होता है तो आपको दो साल का समय मिलता है। अगर दो साल के अंदर आप ओ लेवल दे देते हैं तब आप एआरओ बन सकते हैं। और आज ये परीक्षा जो होनी है ये दो पालियों में होगी, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, अपराह्न ढाई से साढ़े तीन। कुल मिला के देखा जाए तो 200 नंबर की परीक्षा होती है ये। नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड रहेगा और इसमें 140 प्रश्न आपके जीएस से होंगे, बाकी के जो 60 प्रश्न होंगे ये हिंदी से होते हैं। और अगर आपने 115 के आसपास सही प्रश्न किए हैं तो आप मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। मुख्य परीक्षा 400 नंबर की होती है, इंटरव्यू इसमें नहीं होता है। सारे भत्ते, सारी सुविधाएँ और इस पद की जो प्रतिष्ठा है बिल्कुल यूपी पीसीएस जैसी होती है। तो यही वजह होती है कि बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और अब नेक्स्ट वैकेंसी कब आएगी इसके बारे में कोई जानकारी न होने की वजह से यह परीक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। और दोस्तों यहाँ पर स्कूल बार बार बंद होने से छात्रों में सीखने की क्षमता प्रभावित हो रही है। आपको पता होगा कि कोरोना महामारी और प्रदूषण के कारण बार बार स्कूल बंद होने से छात्रों के पढ़ने और सीखने की क्षमता प्रभावित हो रही है। शिक्षकों के अनुसार नियमित कक्षाएँ न होने से छात्र ठीक ढंग से नहीं पढ़ पा रहे, न ही सवालों का जवाब दे पा रहे हैं। ऑनलाइन कक्षा को लेकर छात्र ज़्यादा सक्रिय नहीं रहते हैं। और आज की विद्यालय शिक्षक संघ पश्चिमी जिला के सचिव संतराम ने बताया कि कोरोना और प्रदूषण के चलते बच्चों की पढ़ाई का काफ़ी नुकसान होता है। तो यहाँ पर वास्तविक जो पढ़ाई होती है वो आमने सामने कक्षा में ही हो पाती है। ऑनलाइन पढ़ाई में दस पंद्रह फीसदी से ज़्यादा छात्र सक्रिय नहीं होते हैं और उनके सीखने की जो ललक होती है वो भी कम होती है। फिलहाल ऑल ओवर यही बताया जा रहा है कि स्कूल बार बार बंद करना ये एक मजबूरी होती है, लेकिन इससे छात्रों की सीखने की क्षमता प्रभावित होती है और यही वजह होता है कि परीक्षाओं से पहले लगभग हर बोर्ड अपने पाठ्यक्रम को कम भी कर देता है ताकि बहुत अधिक बर्डन छात्रों पर न पड़े। उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण गड़बड़ी का आरोप लगाकर छात्र लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। इनको लेकर 4 दिसंबर 2021 को अभ्यर्थी मुख्यमंत्री आवास की ओर बढ़ रहे थे, जिनको रोकने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया। तो यहाँ पर आपको पता ही होगा कि पूरा मामला क्या है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का आयोजन जो किया गया था, उसमें आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों ने बाईस से तेईस हज़ार सीटों पर आरक्षण नियमों का पालन न होने का आरोप लगाया है। आंदोलित जो छात्र हैं, उनका कहना है कि इस भर्ती प्रक्रिया में ओबीसी वर्ग के कैंडिडेट्स की कुल सीट अठारह हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे थी, उन्हें सिर्फ दो हज़ार छः सौ सैंतीस सीट मिल गई और ओबीसी वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण की जगह तीन दशमलव आठ छः प्रतिशत आरक्षण ही दिया गया। मतलब आरक्षण नियमों का पूरा पालन नहीं हुआ। और आंदोलनरत अभ्यर्थियों के अनुसार एससी वर्ग को इक्कीस प्रतिशत आरक्षण की जगह मात्र सोलह दशमलव छः प्रतिशत का आरक्षण मिला है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने भी आरक्षण नियमों का पालन नहीं होने पर यूपी सरकार से जवाब मांगा था। साथ ही आयोग ने अपनी रिपोर्ट में बेसिक शिक्षक अधिकारियों पर <clears throat> कार्रवाई करने को भी कहा था। फिलहाल फ्रेंड्स, अब अभी ये जो आंदोलन है ये जारी है, इस पर अभी कोई डिसीजन सामने नहीं आया है और हाल ही में इस पर जो कुछ भी क्रियाएं प्रतिक्रियाएं हो रही हैं उसको लेकर कोई भी निर्णायक वक्तव्य सामने नहीं आया है कि बहुत जल्द इसका निर्णय लिया जाएगा। Uttar Pradesh secondary education service selection board द्वारा जल्दी शिक्षकों के कई पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू की जा रही है। बात यहाँ पर हो रही है TGT, PGT और इंटरमीडिएट में प्रधानाचार्य के पद की। बोर्ड ने राज्य के सभी जिला स्कूलों को लेटर लिखकर वैकेंसी की जानकारी मांगी है। तीन से बारह दिसंबर तक उन्हें ऑफलाइन और ऑनलाइन पोर्टल पर वैकेंसी की जानकारी अपलोड करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके बाद नया विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा और ये भी कहा गया है कि जो वैकेंसी है उसको अच्छी तरह से वेरीफाई करके भेजा जाए और इस पर जो है बाद में ना हो कि ज़्यादा भेज दिया गया, कम भेज दिया गया, तो मतलब अच्छे तरीके से जानकारी प्राप्त करने के बाद ही ये जो विज्ञप्ति होगी, ये जो रिक्तियाँ होंगी उसको भेजना होगा और इसके बाद नए पदों पर जो विज्ञापन होगा जारी कर दिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट से बता रहे हैं कि भर्तियों की जानकारी मिलते ही राज्य के पैंतालीस सौ से ज़्यादा एडेड कॉलेजों में वैकेंसीज पर भर्ती नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। बात यहाँ पर सत्ताईस हज़ार पदों के बारे में हो रही है, लेकिन देखते हैं कि नई भर्ती कितने पदों पर आती है।
सिलेक्शन बोर्ड ने जुलाई 2016 की भर्ती का नोटिफिकेशन 29 अक्टूबर 2020 को जारी किया था, जिसके तहत 15,508 शिक्षकों के पदों पर भर्तियाँ की गई। आपको पता होगा इसके बारे में। और अब जो नई वैकेंसी है उसका इंतजार अभ्यर्थी काफ़ी जो है व्यग्रता से कर रहे हैं। और यहाँ पर 31 मार्च 2022 तक जो शिक्षक रिटायर हो रहे हैं उनके पदों को भी जोड़कर भेजना है, ताकि 2022 तक जो रिक्त पद बनेंगे उस पर क्लियर जानकारी मिल सके और नई विज्ञप्ति में इन रिक्त पदों को भी शामिल किया जा सके। और इस भर्ती प्रक्रिया में प्रधानाचार्यों के पदों को भी भरा जाएगा। सिलेक्शन बोर्ड द्वारा इन पदों पर भर्ती के लिए आखिरी बार 2013 में भर्ती नोटिफिकेशन जारी हुआ था, मतलब आठ साल बाद इन पदों पर भर्तियां होंगी। लेकिन एडेड कॉलेजों में कई पद खाली होने के बाद भी सिलेक्शन बोर्ड ने भर्तियां नहीं करवाई हैं। और देखो फ्रेंड्स, यहाँ यूजीसी नेट एग्जाम के बारे में एक लेटेस्ट अपडेट है। आप ऑफिशियल वेबसाइट भी इसके लिए विजिट कर सकते हैं। पाँच दिसंबर को आयोजित होने वाली यूजीसी नेट परीक्षा को स्थगित किया गया है, लेकिन सिर्फ दो राज्यों में। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने बड़ा फैसला किया है कि इसके तहत पाँच दिसंबर को आयोजित होने वाली यूजीसी नेट परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। एनटीए ने निर्णय ओडिशा और आंध्र प्रदेश में आने वाले चक्रवात जवाद के चलते लिया है। एजेंसी ने इन दोनों राज्यों में परीक्षा को संशोधित करने का फैसला किया है। ध्यान दीजिएगा, यह परीक्षा मात्र दो राज्यों में, कहाँ कहाँ पर, ओडिशा और आंध्र प्रदेश में स्थगित की गई है। और इस पर जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आप जाकर देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। सूचना के मुताबिक जवाद चक्रवात के कारण ओडिशा और आंध्र प्रदेश में 5 दिसंबर को होने वाली विश्वविद्यालय अनुदान आयोग national eligibility test UGC NET 2021 परीक्षा को पुनर्निर्धारित किया गया है। दोनों राज्यों को 4 दिसंबर 2021 को रेड अलर्ट जारी किया गया था। ऐसे में नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए परीक्षा की संशोधित तिथि पत्र आधिकारिक website U G C net dot N T A dot N I C dot in पर नियत समय पर अपलोड करेगी। और उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि आधिकारिक वेबसाइट कौन सी है, U G C net N T A dot N I C dot in को समय समय पर चेक करते रहें। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की पूरी update. Thank you so much for watching the video. Video अगर आपको पसंद आया तब आप इसे प्लीज़ लाइक और शेयर भी कर दिया करें। और बस आप सभी का दिन मंगलमय हो। शाम को मिलेंगे आपसे आर ओ ए आर ओ परीक्षा के प्रश्नों के साथ और उसकी उत्तरमाला के साथ। तो thank you so much, have a great day. जय हिंद।